Sri Maheshwari times के सभी पाठकों श्रोताओं को shraddha gattani udaipur का नमस्कार। bat hum sab ki. जिस प्रकार से जहर को खा लेने पर वह स्वयं के लिए घातक होता है, उसी प्रकार आपका क्रोध, आपकी नफरत, आपकी ईर्ष्या, आपका द्वेष भी एक धीमा जहर है। आदमी क्रोध, नफरत, ईर्ष्या और द्वेष करता है और सोचता है कि इससे दूसरों का अहित होगा, मगर याद रखना, यदि इन सभी जहरों का पान आप कर रहे हैं तो आपका अहित किसी और का कैसे हो सकता है। आंतरिक विकार मनुष्य द्वारा अपने ही मार्ग में खोदे गए उस कुएं के समान है जिसमें देर सवेर उसका गिरना अवश्यम भावी हो जाता है। जीवन के समस्त आंतरिक विकारों के समूल नाश के लिए केवल एकमात्र संजीवनी बूटी है कि अमीय अरियम चूरन चारु समन सकल भव रुज परिवारु, और वह है कि सतगुरु की शरण जो हमें सतग्रंथ सत्संग का आश्रय दिलाकर सदमार्ग की ओर निरंतर गति कराते हुए उस परम सत्य तक ले जाती है। एक छोटी सी कहानी है कि एक बार एक सास बहू में पट नहीं रही थी, तो बहू एक गुरु के पास गई, एक संत के पास गई कि मुझे ऐसा जहर दीजिए जिसको मैं हर रोज दे देकर मेरी सास की मार दूं, उसको मृत्यु प्राप्त हो जाए ताकि मेरी जिंदगी में सुख आ जाए, क्योंकि वो मुझे बहुत परेशान करती है और मैं भी कोई बहुत अच्छी नहीं हूँ, लेकिन मेरे को उसको मारना है। तो संत सारी बात समझ गए। उन्होंने बोला कि आप ये पुड़िया लो, महीने भर की पुड़िया है, आप हर रोज इसको रात को उसको दूध में डालकर पिला देना, आप देखना धीरे धीरे वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगी। अब उसने ऐसा ही किया। घर जाकर उसने सुबह शाम दूध में मिलाकर अपनी सास को प्यार से दूध पिलाना शुरू कर दिया। अब सास ने सोचा कि बहू इतनी अच्छी हो गई है, मेरा इतना ध्यान रखती है, तो सास उसका डबल ध्यान रखने लगी और दोनों की बहुत अच्छी जमने लगी। उनको लगा कि ये मेरा बहुत ध्यान रख रही है, उसको लगा कि ये मेरा बहुत ध्यान रख रही है। तो कुल मिला के ऐसा हुआ कि एक महीने बाद बहू वापस संत के पास गई कि अब आप मुझे ऐसी दवाई दीजिए कि वो जहर कट जाए, मुझे मेरी सास को नहीं मारना है, वो बहुत अच्छी है, मेरा बहुत ध्यान रखती है। तो संत ने कहा कि भाई मैंने तो तुमको जहर दिया ही नहीं था, मैंने ये स्कीम इसलिए लगाई थी कि यदि तुम उनका प्यार से ध्यान रखोगी, भले ही तुम्हारा उस समय लक्ष्य कुछ भी था, लेकिन तुमने उनको प्यार से दूध पिलाया, उनका ध्यान रखा, क्योंकि तुम्हें लगा ये कुछ ही दिनों के मेहमान है, तो उनको लगा मेरी बहू जब मेरा इतना ध्यान रख रही है तो मुझे उसका और अधिक ध्यान रखना चाहिए। तो दोनों की बॉन्डिंग इतनी सॉलिड हो गई कि अब वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि आप जिसके लिए जितना करेंगे सामने वाला उससे डबल ही आपके लिए करेगा।
आप जितना प्यार देंगी आपको उतना प्यार मिलेगा, आप नफरत देंगे आप नफरत मिलेगी। तो हमको इस कहानी से और इस चीज़ से ये शिक्षा मिलती है कि क्रोध मत करो, द्वेष मत रखो, विकार मत रखो, इससे स्वयं की हानि है, सामने वाले की कोई भी हानि नहीं है। इसलिए हमें अब आपस में मिलजुल कर प्रेम प्यार से रहना है। प्रॉमिस करो। <laughs> जय श्री कृष्ण, जय महेश।